हालो गाईस तुम्हें सोफिया आपके लिए कैमिस्ट्री की एक और नए वीडियो लेके आई हूँ हम यहाँ पर पढ़ रहे हमारा नैक्स टॉपिक जिसको हम बोल रहे हैं इंटर हैलोजन कंपाउंट्स सबसे पहले बात करते हैं कि इंटर हैलोजन कंपाउंट्स होते क्या हैं जब हैलोजन और हैलोजन आपस में क्या करते हैं आपस में जुड़ते हैं आपस में रियाक करते हैं जब हैलोजन और हैलोजन आपस में कंपाउंट्स का बेसिकलि अगर बात करें कि इंटर हैलोजन तो halogen और halogen जब आपस में combine होगे, आपस में जुडेंगे तो वो वहाँ पर बनाएंगे inter halogen compound, something like that, A, B and type का inter halogen compound बनाते हैं, जिन में A जो भी रहेगा, जो A जो भी halogen रहेगा, उसका size हमेशा बढ़ा होगा, और B का कैसा रहेगा, छोटा रहेगा, clear there, तो halogen और halogen जब आप inter halogen compounds का formation होता है, जिसे basically अगर हम बात करें, 1, 2, 5, ठीक है, तो इतने halogen, inter halogen compounds का formation होता है, सबसे पहले बात करते हैं, X6- की, ठीक है, तो इस तरहा का inter halogen compound होते हैं, उनका shape कैसा होगा, linear होगा, और लगभग जितने भी halogen होते हैं, सब ही यहाँ पर इस तरहा के inter halogen compound का formation करत हैं, like that, CLF, BRF, IF, BRCL, ICL, और IBR, ठीक है, clear that, यह सब ही यहाँ पर inter halogen compounds हैं, जिनका formation हो रहा है, ठीक है, linear type में, XX- type में, ठीक है, फिर दूसरा जो रहता है, XX3, मतब पहला एक central halogen atom, उससे तीन और halogen जुड़े वे रहेंगे, shape रहेगा, T-shaped, like, ठीक है, यहाँ पर CL, मतब क् 3, फिर IF3 और ICL3, यह हो गए, XX3 type के inter halogen compound, जिसमें एक central में देखिएगा, central element है, और इसके आसपास क्या है, तीन halogen दूसरे जुड़े हो है, XX5- के अगर हम बात करें, तो यहाँ पर जो shape रहेगा, वो shape रहेगा, square pyramidal, यहाँ पर जो shape रहेगा, वो shape रहेगा, square pyramidal, दिक है, CL F5, BR F5, और IF5, तो एक-एक यहाँ पर क्या है, central metal है, CL यहाँ पर central है, BR यहाँ पर central है, I यहाँ पर central element है, और 5 यहाँ पर दूसरे halogen atom जुड़े होए हैं, और shape यहाँ पर वो केसा बनाएंगे, square pyramidal type का shape बनाएंगे, फिर एक होता है, XX7, मतब एक central element है, और उसके साथ में 7 halogen atom जुड़े हुए हैं, तो different oxidation states के basis पर, यहाँ पर यह सारे interhalogen compound बनेंगे, यहाँ पर जो oxidation state रहेगी, वो plus 1 रहेगी, CL और BR की, यहाँ पर plus 3 हो जाएगी, यहाँ पर plus 5 हो जाएगी, और यहाँ पर जो iodine रहेगा, वो plus 7 oxidation state तक शो करेगा, ठीके, reason is that, क्योंकि आप अच् 1, plus 1, plus 3, plus 5, plus 7 तक oxidation state शो करते हैं, इसलिए यहाँ पर interhalogen compound इस तरह से बने हुए है, xx, xx3 क्योंकि plus 3 oxidation state, xx5 मतब plus 5 oxidation state, और xx7 मतब कि plus 7 oxidation state, तो इतने तरह कि हमारे interhalogen compound का formation होता, और इन interhalogen compounds के बारे में detail में हमारी next वीडियो में पढ़ने बाले हैं, तो इसी तरह से ज चैनल को subscribe करना ना बूला, thank you